हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका D Saraswati academy YouTube channel में। आज का प्रश्न itihas class 10 के एक चैप्टर भारत में राष्ट्रवाद से है। प्रश्न उत्तर जानने से पहले वीडियो को Like और चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर देना। प्रश्न है, सत्याग्रह के विचार का क्या मतलब है? इसका उत्तर है, सत्याग्रह का मतलब है सत्य की शक्ति पर आग्रह या सत्य पर अडिग रहना। अपनी मांगों को मनवाने का यह एक अहिंसक तरीका था जिसे महात्मा गांधी ने भारत के स्वतंत्रता संग्राम में अपनाया था। सत्याग्रह में हिंसा का बिल्कुल भी सहारा नहीं लिया जाता, बल्कि सत्य और न्याय के प्रति पूरी आस्था रखकर विरोध किया जाता है। इसका अर्थ यह था कि अगर आपका उद्देश्य सच्चा है, यदि आपका संघर्ष अन्याय के खिलाफ है, तो उत्पीड़क से मुकाबला करने के लिए आपको किसी शारीरिक बल की आवश्यकता नहीं है। प्रतिशोध की भावना या आक्रामकता का सहारा लिए बिना सत्याग्रही केवल अहिंसा के सहारे भी अपने संघर्ष में सफल हो सकता है। गांधी जी का मानना था कि अगर लोग सच्चाई और अहिंसा के रास्ते पर चलकर अपनी बात को दृढ़ता से सामने रखें तो विरोधी भी आखिरकार उनकी बात मानने पर मजबूर हो जाएंगे। सत्याग्रह का उद्देश्य विरोधी को नुकसान पहुंचाना नहीं होता, बल्कि उसकी सोच को बदलना और उसे सही रास्ते पर लाना होता है। इस विचार ने भारत को ब्रिटिश हुकूमत से आज़ादी दिलाने में बहुत मदद की। तो यही था इस प्रश्न का उत्तर। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को Like और चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर देना और अपने सबसे बेस्ट फ्रेंड को ये वीडियो ज़रूर शेयर करना। और अगर कोई प्रश्न पूछना हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।